बुड मॉर्निंग एफ्रिवन कैसे हैं आप सब होप आप सभी अच्छी होंगे बहतर होंगे और वीडियोस को फूब बच्चे से उंजवाय करेंगे मैं विशाका जैस्वाल आप सभी का पात्रे इस्टूट आप लाइफ साइंस में बहुत-बहुत स्वाब रखोती हूँ बच्चो आज जो हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं वो हैं मेंब्रेन आईजी एम और आईजी एम के बारे में डिफ्रेंसेज तो आपको सदने इसके जस्ट पहले वाले लेक्च्छर में पढ़ाया होगा कि BCR और TCR क्या है मतलब B-cell receptor और T-cell receptor क्या है उसी के बारे में हम य पांच टाइप की एंटिबॉडी होते जिसमें IGM भी होता है और मेंब्रेन IGM आप देखोगे तो क्या डिफरेंसेज अ मेंब्रेन आईजी एम में और IGM में वही हम यहाँ पर क्या करेंगे डिसकस करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आप लोगो का आप सिफ membrane IgM, यह M IgM क्या होता है, यह हमें नहीं समझ में आता है, तो हम इसके पहले थोड़ा सा आपको यह समझा दे कि पहले antibody क्या होती है, उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा समझ है, क्योंकि आप Ig लिख रहे हैं, दोनों में ही, तो यह Ig का मतलब होता है immunoglobulin, क्या होता है immunoglo globulin, यह immunoglobulin एक तरह की क्या है, protein है, globulin क्या होती है, immuno मतलब होता है immune cells के लिए, है न, immunity या immune cells के लिए हम बात कर रहे है, ग्लोबलीन एक क्या है? प्रोटीन है. ठीक है? इसलिए हम यहाँ पर क्या लिखते हैं? I.G. लिखते हैं. सबसे पहली बात क्लिए हो गई. अब क्यों?अब यह immunogloबलीन है कॉन? यह immunogloलीन हम जिसकी बात करर restrictive वो है? antibody antibody एक type की क्या है? immunoglobuline है क्यों कि यह immune system को क्या करती है enhance करती है मतलब कि यह antigen को मारने के लिए use की जाती है अब यह antibody एक protein तो है immunoglobuline है पर यह antibody खाम क्या करती है कैसे करती है आप detail एक chapter में पढ़ोगे antibody यहाँ पर बस थोड़ा सा बता रहे हैं आपको कि जो B cell है सर ने आपको बताया है कि B lymphocyte की B lymphocyte की क्या B cell क्या produce करती है दो cells बनाती है एक होता है plasma cell और एक क्या होता है memory cell है ना एक होता है plasma cell एक होता है memory cell plasma cell का का काम क्या है antibody को produce करा ठीक है antibody बनाना यह सब क्या है यह सब ही क्या है antibodies अब यहां पर मेमोरी सल क्या करती है इस को में मेरी ते प्लाजम क्या क्राइक मरstone यहां और इसकी मोर psychiatrist, यहां लिए शर्ने प्लाजम ने प्लाजम क्यों सिक्सदों क्या कर लेक्शर हैIt तो तो वह उसको बेख वाए अपक rằng फ्लाजम का प्लासम क्या काउम है एं ताकि हमें री इंफेक्शन ना हो ठीक है एक तो बात आपको यह वाली पता चल गई अब दूसरी बात हम करते हैं यहां पर अब बात करते हैं हम लोग यह जो एंटी बोडी है वो क्या है आपकी एक प्रोटीन है और वो कौन सी प्रोटीन आपको पता चला इम्मुनो ग्लोब इसलिए इसको आई जी बोला जाता है अब को यह थोड़ा समझ आ गया अब एंटी बोडी का जो शेप है वो क्या होता है वाइ शेप का होता है आप उसको देखोंगे तो यह कैसा नजर आएगा कुछ ऐसा ठीक है इसमें क्या होती है दो लाइट चेन और दो हैवी चेन होत है कि यह variable है और वो है तो बात दूसरी वो आप detail में पढ़ोगे हर एक antibody antigen कि अगर हम बात करें antigen antigen जिसको हम ag से represent करते antibody जिसको हम a b से represent करें तो a b मतलब आप समझेगा antibody ही है antigen कि अगर हम बात कर रहे हैं तो antigen क्या है एक foreign particle antigen का मतलब होता है opposite अगर जनता मतलब होता है generator मतलब जो अपने opposite किसी को generate करवा दी और वो क्या है भाई just opposite इसके antibody तो जब antigen आता है तो उसके against क्या आती है antibody form होती है ठीक है और यह antibody कौन दिया है b cell की plasma cell ने antibody produce किया है ठीक है अब यह antibody जो है यह antibody कहां पर bind करती है यह antibody जो है वो antigen को कहां bind करती है अगर यह बात करें आपने बोला protein आपको normally बता है protein में दो terminal होता है एक N terminal एक C terminal तो यह माल लेते ही इसका N terminal है और यह क्या है इसका C terminal है एक N terminal पर क्या होती है antigen की binding होती है ant terminal पर आपको क्या नजर आता है antigen binding साइड कहांपर यह antibody यह माल लेते हैं antigen और यह क्या है antigen ठीक है तो आप बताएए अगर एक antibody है तो उसके पास कितने antigen है, 2 antigen, 2 antigen से at a time यह क्या करती है, bind करती है, ठीक है, अगर मैंने यही बोला 2 antibody है, तो आप कितने antigen बताएंगे, 4 antigen, ठीक है, यह बात आपको hopefully समझ में आई होगी, अब हम अगर type of antibody बताएं, type of antibody, तो antibody कितने type के होते हैं, 5, IgM, IgD, IgE, IgA, और IgG, ठी क्या यूज किया है, immunoglobuline को, और M, इसी M, IgM की हम बात कर रहे हैं, तो hopefully आपको समझ आया होगा, अब यहाँ पर question तो यह नहीं बनता, question तो यह बनता है कि मैं, यह तो समझ आ गया है, यह तो समझ आगया कि IgM क्या है, pipe of antibody है, पर यह बताएंगे कि membrane IgM क्या है, यह question बनता है हमारा, तो आपको यह तो समझ आ गया कि IgM क्या है, मतलब immunoglobuline M, अब यह M क्या है, यह है membrane, मतलब की, जभी भी हम membrane, इसका full form क्या है, membrane IgM, और इसका full form क्या है, यह जो IgM होती है, नॉर्मली जो यह वाली IgM लिखी होती है, यह क्या है, पेंटा मेरी IgM है, पेंटा मतलब क्य जो बोल रहे हैं, क्योंकि आप यहां पर अभी इसको बताएंगे, पहले आप इसको समझे, membrane IgM को, membrane IgM, जो सर ने आपको बताया था, कि जो mature, आपको बताया था, सर ने की पहले pre, then pro, फिर इसके बाद immature B-cell, फिर उसके बाद mature B-cell, तो यह mature B-cell का आपको structure दिख रहा है, membrane है, इसके plasma membrane पर यह membrane IgM present है, और यह membrane IgM act करती है, B-cell receptor की तरह, ठीक है, जैसे हम लोगों ने पढ़ा था, कि अगर यह, अगर यह, माल लेता है, हमारी यह plasma membrane है, यह B-cell है, B-cell की plasma membrane, और इस plasma membrane पर क्या लगा हुआ है, receptor, और यह receptor का type, अगर मैं बोलू कि, यह membrane IgM किस type के receptor की अगर इंट्रासलोर की बात करते हैं, तो या तो cytosol में होता है, या तो nucleus में होता है, तो यह extra, बाहर present है membrane पर plasma membrane पर B-cell की present है, अब यह अपने किसकी weight कर रही है, antigen का, यहां पर तो normally ligand का receptor weight करता है, लेकिन यह जो receptor है, यह antibody है, यह antibody की तरह behave कर रही है, तो इसलिए इसको ह यह membrane, यह IgM volume antibody है, clear? अब यहां पर यह बात करते हैं, यह antigen जो है, कि मान लेते हैं, अगर यह present है, ऐसे तो इसके पास एक बार में कितनी antigen binding site आपको नजर आएगी, दो, है ना, दो, एक बार यहां पर binding होगी, ठीक है, और एक क्या है, यहां binding होगी, पर पकड़ा तो ऐसे ही है, तो यहां पर कितनी antigen binding site है, दो antigen binding site है, जिसे for example, यह हमारा हात है, ठीक है, अगर मैं इसको ऐसे करूँ, तो यह क्या है constant reason है, और यह हमारे क्या है flexible है, तो हम दो हाँच से कितनी antigen को mind करा सकते हैं, दो, दो चीज़े पकड़ सकते हैं, तो यहां पर इसलिए बोला ज IgM, जो है, वो antigen को, दो antigen को at a time bind करेगा, ठीक है, यह बाद समझ में भी आई होगी आपको, लिकिन जबी भी हम pentameric IgM की बात करते हैं, तो सबसे पहले यह कहां पाई जाती है, ब्लड में, जो blood में antibody पाई जा रही है, वो free form में, जो circulate हो रही है, वो क्या है आपकी pentameric IgM ह क्यों बॉलते हैं, यहां पर अगर आप notice करें तो यह कितने antibody को दिख रहा है, इसके structure में, एक, दो, ती, यह क्या है, चार, और यह जो है पाचवा, पांच, मतलब एक, जो pentameric IgM है, उसका structure कैसा नजर आ रहा है, पाँच antibody को at a time उसने रखा है, तो आप मुझे बताईए, और यह j chain के दुख्या है, सभी j chain के दुख्या हो गई है, यह link है, clear है, तो अब यहां पर एक और question क्या बनेगा, यगर यह 5 antibody है, कितनी, भाई, 5 antibody है, 5 antibody कितने antigen को बाइन कर सकती, अगर 1 antibody आपके 2 antigen को कितने को बाइन करेगी, आपके 10 antigen को, बात समझा है, ठीक है बता, तो यहां पर आप एचेन पड़ होगे तो वहां पर भी आपको नजर आएगी दो antibody तो वहां पर हम लोग अलग-अलग देखेंगे, तो hopefully यह समझ आया होगा, इसके लिए यहां पर लेका है 10 antigen binding site है, और यहां 2 antigen, इसका molecular weight कुछ खास अभी discussed नहीं किया गया है, यह रिकॉग antigen है, यह antigen अभी knife है, या फिर knife को new बोलते है, new antigen है, या unprocessed antigen है, यह क्या है unprocessed, मतलब कि unprocessed antigen को, यह membrane IgM देखता है, पर processed antigen, जब इसके achieving हो जाएगी, इसका breakage हो जाएगा, endosomal, lysosomal complex के तुरू, तो जो MSC के तुरू present की जाती है, यह जैसे MSC, यह major histocapability complex होता है, यह B cell की membrane पर MSC class 2 होता है, इसलिए इसको antigen presenting cell भी कहा जाता है, तो जब इसके through जो antigen represent होगा, वो कौन सा होगा, processed antigen represent होता है, तो यह आपको बात में समझ आएगा, जब सर आपको mature B cell और यह से पढ़ा देंगे, तो आपको अराम से समझ में, यह सारी पाते मेरी आ जाएग तो आपको यह समझ में भी आया होगा कि यह first antigen को recognized, first unprocessed antigen को recognize कौन करता है, membrane IgM, ठीक है, और यहाँ पर हम लोगों ने इन सब चीजों के बारे में बात करी लिया है, तो hopefully आपको समझ आया होगा, मैंने कोशिश किया कि थोड़ा सा आपको antibody पढ़ा दिया जाए, और उसके क्यों कि हाँ पर IgM यूज करें, तो जो बच्चे नए हैं, उनको नहीं समझाता, इसकी मैंने कोशिश किया है कि IgM, मतलब हम लोगों को बताते हुए, फिर आपको यह थोड़ी सी बाते बताते चले, तो आपको काम भी आएगा, सरकिक लेक्चर के बाद जस्ट आप इसको क और आप लोग कमेंट जरूर करिएगा कि आपको कोई कोश्टिंस होंगे या क्वेरीज होंगी, या कुछ आपको एक्स्टा पढ़ना होगा, तो आप जरूर बताईएगा, thank you so much.